नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका I S P C S academy में। और आज है एक मार्च और हम करेंगे एक मार्च के महत्वपूर्ण Current Affairs को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले कि हम स्टार्ट करें, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। पहला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि हाल ही में कौन सा मेट्रो पहला वर्चुअल शॉपिंग ऐप लॉन्च करने जा रहा है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए है दिल्ली मेट्रो, ऑप्शन बी है लखनऊ मेट्रो, ऑप्शन सी है कानपुर मेट्रो और ऑप्शन डी है मुंबई मेट्रो। तो जिसका सही आंसर है मित्रों वह है ऑप्शन ए दिल्ली मेट्रो। और मैं चाहता हूं कि दोस्तों आप भी मेरे साथ इसको अटेम्प्ट करें और अपने स्कोर को कमेंट बॉक्स में बताएं, जिससे मुझे भी ये लगे कि हमारे जो पाठक हैं, हमारे जो दर्शक और श्रोता हैं, वो दिन प्रतिदिन के न्यूज़पेपर को पढ़ रहे हैं। चलिए आगे देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने यमुनोत्री धाम में रोपवे के निर्माण के लिए समझौता किया? तो ऑप्शन ए है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन बी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन सी है उत्तराखंड और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका सही आंसर है वह ऑप्शन सी उत्तराखंड सरकार ने। और मित्रों निरंतर अभ्यास करते रहें, क्योंकि निरंतर अभ्यास ही सफलता की कुंजी है। तीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में भारत और कौन सा देश तेल और गैस क्षेत्र पर हुए समझौते के लिए तैयार हुए हैं? तो ऑप्शन ए है चिली, ऑप्शन बी है पेरू और ऑप्शन सी है गुयाना और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो जो सही आंसर है वह है ऑप्शन सी आपका गुयाना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। और यदि आप UPPCS 2023 की 14 मई को एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आप मेरे चैनल से जुड़ के और अपनी सफलता को सुनिश्चित कर सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ जीएस के सभी प्रकार के वन लाइनर कोर्स को उसकी प्लेलिस्ट को बना दिया गया है और उसके वीडियो को देख के आप अपने लाभ उठा सकते हैं। चार नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में 2023 में क्रिप्टो को अपनाने के लिए सातवें सबसे बड़े राष्ट्र के रूप में कौन उभरा है? यानी क्रिप्टो करेंसी के बारे में बात हो रही है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए है चीन, ऑप्शन बी है भारत, ऑप्शन सी है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो जो सही आंसर है वह दोस्तों है ऑप्शन बी भारत ने क्रिप्टो करेंसी को अपनाने के रूप में उभरा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। पाँच नंबर कह रहा है कि हाल ही में मुंबई चर्च गेट स्टेशन का नाम बदलकर क्या किया गया है? तो ऑप्शन ए है C D Deshmukh station, option B है Bala Saheb Thackeray station, option C है शिवाजी स्टेशन और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका सही आंसर है वह है option A C D Deshmukh station. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। छः नंबर कह रहा है कि हाल ही में किसने entrepreneur entrepreneur of the year 2022 का खिताब जीता? तो ऑप्शन ए है आकाश अंबानी, ऑप्शन बी है कोटक महिंद्रा, ऑप्शन सी है सज्जन जिंदल और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो जो सही आंसर है वह है ऑप्शन सी सज्जन जिंदल ने एंटरप्रेन्योर ऑफ the year 2022 का खिताब जीता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
हाल ही में उबर ने पच्चीस हज़ार इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल को प्लेटफॉर्म पर लाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ऑप्शन ए है महिंद्रा मोटर्स, ऑप्शन बी है मारुति मोटर्स, ऑप्शन सी है टाटा मोटर्स और ऑप्शन डी है टोयोटा मोटर्स। तो जो सही आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन सी टाटा मोटर्स के साथ में समझौता किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हाल ही में जारी 2023 अंतर्राष्ट्रीय आईपी सूचकांक सूचकांक में कौन देश शीर्ष पर रहा? तो ऑप्शन ए है भारत, बी है संयुक्त राज्य अमेरिका, सी है चीन और डी है रूस। तो जो सही आंसर है मित्रों वह है ऑप्शन बी संयुक्त राज्य अमेरिका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हाल ही में यूथ ट्वेंटी इंडिया शिखर सम्मेलन की मेजबानी किसने की? तो ऑप्शन ए है कोटा, बी है सूरत, सी है नई दिल्ली और डी है वडोदरा। तो ये जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन डी वडोदरा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में अमेजन ने किस देश में ओएनडीसी नेटवर्क में शामिल हुआ है? तो अमेजन के ओएनडीसी नेटवर्क में कौन शामिल हुआ है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए है भारत, बी है चीन, सी है पाकिस्तान और डी है जापान। तो जो इसका सही आंसर है वह है अपना प्यारा भारत, ऑप्शन ए। तो मित्रों यह थे कुल दस महत्वपूर्ण प्रश्न जो अब मुझे लगा कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो सकते थे। आशा है आप लोगों को पसंद आएंगे। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे इजाज़त दें। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।